दावु दयाल की महती करपा स्रीमद भागवत जो मानवी जीवन के समस्त प्रश्णों का उत्तर है, हल है, समस्याओं का हल है और वो हल, हलधर के बिना संभव नहीं है इसलिए हलधर के आनुगत्य में बैठकर सब्त दिवस्य इस स्रीमद भागवत का जो भागे रती की धारा बह रही है इसमें न जाने कितने हम जैसे जीवों का दुन्धकारी की तरह बंदे हुए छेछे गांट कब खुल जाएं, एक कव खुल जाए तो काम बन जाए महाराच छो साथ न खुले कव खुले तो काम बने हैं, वो गांट खुल जाएंगे, नॉट्स इस दुनिया में सबसे जादा परिशान वोई गांट नॉट्स करते हैं, बन गई तो बड़ी कठी, बड़ी तकलीप है, खुल गई तो बात बन गई भगवान के उपर लगे आरोपों को भगवान ने कितने सत्य का उदभेदन करते हुए, न जगडा, न लडाई, न कोई ब्लेम, न कोई गेम, आरोप लगा है, तो सत्य को सामने लियाओ, और भगवान ने प्रमानित भी कर दिया, सत्य भामा के रूप में, योगेश्वर भगवान को, अस्थदा प्रकरती से एक प्रकरती भी बिल गई, अब एक आज के दिन में जो सबसे प्यारा चरित्र है, वो सुदामा जी का है, प्रायर सभी भागवत के वक्ता, भागवत की कथा में, इस शरित्र को समास या व्यास विधी से कहने का प्रयत्न करते ही हैं, जो कथाएं बड़ी प्रचलिते हैं, उन कथाओं के सार तत्व को लेना, और सार तत्व लेकर, उससे जीवन में परिवर्तन होना, समाज में परिवर्तन होना, पहली बात तो ये बात कि मुझे यही बात पता नहीं, कि द्वारिका में स्री कृष्ण के नगरी में, किसी विप्र को साइद धक्का दिया जाए, द्वारपाल के द्वारा, मुझे यही सही नहीं लगता कि यह संभव है, कथा रोचक हो, परिवेशन करना हो, परन्तु उस युग में हुई उस कथा, घटी उस घटना को, उस समय के संस्कृति और भगवान के लीलाओं का प्रकास किस रूप में परिवेशी तो हो, यह दाइद तो भी हमारा है, जहां तक मुझे पता है कि द्वारिका, मैं ये पहले से बता कर रखा गया, कोई बृद्ध, बालक, बिधवा, दुरबल और विप्र को किसी भी समय, द्वारिका के राज्य में रोक नहीं था, वो सीधा जा सकते थे, इसलिए कल आने वाले भगवान की महिमा और भगवान की दया तो बड़ी अच्छी बात है, क्या हो गया महिया, अच्छा अच्छा, कचु गडबड़ है का, सांप निकल गोगा, यहां कहां निकलेंगे, खुदी सिये सनाग बैठे हुए मारा है, तो उन बातों को भी, सही स्वरूप में रख पाना, जो प्रतम गिन से ही मैं आपको कह रहा हूँ, कि आने वाली बीडियां, बहुत सारे प्रश्ट करने वाली हैं, और हम मुट्टी भर रह जाएंगे, मुट्टी भर में ही जबाब लेंगे, सबाल करेंगे, और इसी में खुस हो जाएंगे, ताली भजा लेंगे, रह जाएंगे इतनी, वो जो ब्यापक था, जिस बस उदहे हो, कुटुम्ब कम की बात की गई, हमारो टीवी में थो बड़ा ठीक ना यार हो है, जाए हो महराज, बीज बीज में बता दे हो महराज, हाँ, गडबड़ चेहरा आया, तो हम फिर, हम क्या करें, हमारे स्वामी, स्री ग्रिसा नंजी महराज, हमारे इतने प्रिये हैं, कि हम जुक के उधर चले जा रहे हैं, लग रहा है, कब खिच के वहां न पहुंच जाए हो, हाँ, उद्धा, इने साइड हम चले जा रहे हैं, हमारा आपका प्रेम, आपका स्नेह मेरे प्रती, अत्यधिक रहता है, और जब हम बहुत अस्वस्त ते इस सरीर से, तब भी स्वामी जी सदा, एक संत की भाती, एक सच्चे हितैसी की भाती, कैसे ये सरीर स्वस्त हो, और पुनह लोक शेवा कर सके, इसके लिए तन, मन, धन, हरदय, प्राण, सर्वरूप से आप सदा खड़े रहते, ये आपकी सवहर देता, आपकी दिव्वे भावना, दास को सदा समरित रहती है, मेरे समरण में रहता है, भगवान, के द्वारपर, किसी को ऐसे धक्का दिया जाए, भगवान तो करुनावान है, जैसे हमसे लोग पूछते हैं, कि कुरुजी आप अगर अच्छे हैं, तो आपके पास रहने वाले लोग ऐसे कैसे हैं, देखो, बहुत लोग हास रहे हैं इस बात पर, क्योंकि हमसे एक अई प्रशन लोग करते हैं, ज्यादा नहीं करते हैं, महराज जी आप और फिर आपके पास लोग करते हैं, पाने जी आज दिखाई नहीं पड़ रहे हैं, वो भी उसी से परेशा, कि हम दुनिया में बड़ी संतों से मिलें, कथा हुई महराज, पर हे प्रभू, आप और आपने चुना कहां से हैं इन लोगों को हमको बता दीजिए, ऐसे लोग हमको भी कहीं मिल जाएं, संडा मर्क, महराज जी तो सबकी यही बात होती है, कि आप अच्छे हो, तो आपके पास ऐसे कैसे लोग हैं, तो कल ये भी प्रश्न होगा, स्री कृष्ण अगर विप्रधे नुसूर संत हिता आये हुए हैं, तो वो कैसे द्वार पर किसी विप्र के साथ ऐसी घटना हो जाए, कि उनको धक्के दे दिये जाएं, वो गिर जाएं, लड़ खडाने लगें, गि गिडाने लगें, then how is it possible, it's not good, ये ठीक नहीं है, ये कल प्रस्न पूछा जा सकता है, भगवान के द्वार पर एसे, कृष्ण के द्वार पर एसे, एक confusion जरूर थोड़ी सी पैदा हुई, भई आया कोई और कहा हमारे मित्र हैं, हमको मिलना है, लेकिन confusion तुरन दूर हो गई, क्योंकि बैकुंठ में सनक सनंदन इत्यादी जब आये, और जय बिजय भूल कर गए, तो यहां भी तो जय बिजय ही खड़े होंगे, ठाकुर जी आये तो ठाकुर जी के द्वार पाल भी होंगे, अब दोनों का मामला खतम हो गया, मरमरा के द तो उनको तो याद होगा, कि दुनिया में काउ को ऐसे मित्र नाई होएं, हमारे ठाकुरे के होएं, मारा एक बार दो चार नंगे आदमी को रोक दिया था, तो तीन चार जनम लेने पड़ गए, अब यह आये हैं, इनको रोकेंगे तो पता नहीं कितना जनम लेना कम से कम यह भी तो समझ गए होते हो, इसलिए वहाँ भी उनको नहीं टोक सकते हो, तो मुझे लगता है, मौलिक कथाओं में छेड छाड़ न करके, रोचक तो ऐसे ही स्रीकृष्ण इतने हैं, स्रीकृष्ण से जादा आकर्षन दुनिया में किसमें हैं, अब उसमें और पैदा करने की क्या जरूरत है, इतना आकर्षन पैदा न करें, कि बारिस हो जाए, महाराज बढ़िया नया नया बिवा हुआ था, लड़का बड़ा खुस था, और अचानक बारिस हो गई, और बारिस के बाद अचानक जब चेहरा देखा तो घवरा गया, तुम ही हो ब पोचक्ता के चक्कर में, भगवान के मूल मर्यादा और ताकालिन संस्कृती ताकालिन व्यवस्था स्री कृष्ण के युग में, बलकि सास्त्रों में तो ये कहा गया है, कि जहाँ पर जो चीज़ें लोप करने की जरूरत हैं, छू कर निकलने की जरूरत हैं, जहां तक हमा पारी समझ नहीं पहुच पारी बुद्धि नहीं पहुच पारी प्रणाम करके आगे निकल जाओ मुझे लगता है स्री कर्ष्न के दThe key barपर आये हुए किसी बी विप्रो किसी भी कि तुर्बल किसी भी हीन व्यक्ति को दीन व्यक्ति को बड़े आराम से पहले बिठाया जाता उनका सिवा किया जाता और भगवान तक सूचना दी जाती यह सुदामा के चरित्र में यह चीज भी देखना पड़ेगा और फिर पूरी द्वारी का सुदामा को प्रणाम कि भग तो साक्षात गोविन से मिलने में अगर कोई संकोच हो रहा हो, तो इस संकोच को दूर कर धर्म पतनी, अपने धर्म युक्त पती को, रामों विग्रहवान धर्म, साक्षात धर्म के पास भेज दे, यह प्रत्यक धर्म पत्नी का कर्तब्य है जो सुसिला माता ने निभाया और सुदामा जी को भेजा द्वारिका में यह कर्तब्य है प्रत्यक धर्म पत्नी का कर्तब्य है नाम यह है धर्म पत्नी खाली पत्नी नहीं है आप धर्म पत्नी धर्म पहले लगा है धर्म पत्नी के रूप में स्विकार्या धर्म पत्नी का अर्थ भी यही है हम तो बहुत जादा विद्वान हैं नहीं स्वामी मुकुन्दा रंजी बैठे हुए हैं कभी बेदान्त का चर्चा करेंगे वो समझाएंगे आपको लेकिन इतना जरूर कह सकते है कि धर्म के पत्से न तो स्वयम अपना पतन होने दे और न अपने पती का पतन होने दे वही धर्म पत्नी है महराज सदा धर्म के मार्ग में उत्थान और उन्नती की दिसा को अगरसर करती रहें वही धर्म पत्नी का कारिय है